रिसेंटली आपको पता होगा जम्मू कश्मीर एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस का रिज़ल्ट आया था और उसमें Abhilove Mahajan साहब जो है वो सिलेक्ट हुए हैं। इस वक्त ये एक प्रेरणा बने हुए हैं। आइए इनसे पूछते हैं कि ये एग्ज़ाम क्रैक करने में इन्होंने क्या क्या जो है वो प्रिपरेशंस की, किस तरह से की और कष्ट क्या क्या उठाए। सबसे पहले तो Abhilove जी आपको मुबारकबाद देता हूँ मैं कि आपने जो है वो जम्मू कश्मीर एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस का एग्ज़ामिनेशन क्रैक किया हुआ है। पहले ये बताइए कि इस वक्त क्या फ़ील कर रहे हैं आप?
सबसे पहले तो मैं सबको शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और मुझे बहुत ही ज़्यादा इस समय खुशी महसूस हो रही है। जो मेरा ड्रीम था एक्चुअली वो पूरा हुआ है, तो इस समय बहुत मैं खुश फील कर रहा हूँ, बड़ा सा हैप्पीनेस सी फील आ रही है मेरे को।
ठीक। आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है? बैकग्राउंड क्या था एजुकेशन का आपका?
जी, मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू से पहले masters in administration political science किया है, देन फिर मैंने एमफिल की है।
जी।
अब मैं फ़िलहाल पीएचडी परस्यू कर रहा था।
ठीक।
हम्म।
तो ये एक बिल्कुल ही डिफरेंट सा स्ट्रीम है जो एजुकेशन का आपने एक बैकग्राउंड बताया हो, तो ये वहाँ से यहाँ की तरफ आने के लिए एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेटर बनने के लिए ये कब से आपने ये मेंटल सेटअप कब से बनाया?
जी, मैंने ये जब मैं एमए में जब मैं एनरोल हुआ था, मेरा एक यही मकसद था कि मैंने एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ जाना है, कि मैंने जेकेएस की तरफ जाना है। तो एक्चुअल जो मैंने तैयारी स्टार्ट की थी, मैंने 2015 से अपनी फुल फ्लेज्ड तैयारी स्टार्ट कर दी थी, बट कुछ कारणों की वजह से मैं नहीं हो पाया। ये मेरा फोर्थ टाइम मेंस था जो मैं पास किया हूँ। उससे पहले मैंने चार मेंस लिखे थे और ये सॉरी तीन मेंस लिखे थे, ये मेरा फोर्थ टाइम था जब मेरा सिलेक्शन हुआ है। तो 2015 से ही मैं सोच रहा था कि मेरी मैं पूरी फ्लेज फुल फ्लेज्ड तैयारी यहाँ से कर रहा था 2015 से।
इंस्पिरेशन को इंस्पिरेशन कहाँ से लिया आपने? कहाँ से जो है आपको प्रेरणा मिली कि आपको यहाँ की तरफ आना है?
जी, मेरा अगर मैं एडमिनिस्ट ऐसे अगर प्रेरणा की बात करूँ तो मेरे कितने बड़े स्कॉलर्स थे जो यूनिवर्सिटी से जो ऑलरेडी सेलेक्टेड थे, अच्छी अच्छी पोस्ट पे थे। हम पढ़ते थे इनके बारे में कि ब्यूरोक्रेसी कैसे काम करती है, एडमिनिस्ट्रेशन कैसे काम करती है। कुछ ऐसे लोग थे जो हमेशा प्रेरणा बनते रहे, उनको देख के ही मन किया कि हम भी इस पोजीशन पहुँचें कि हम कुछ कर पाएँ अपनी सोसाइटी के लिए, डाउन ट्रॉडन लोगों के लिए।
ठीक है। स्टडीज़ की तरफ थोड़ा बहुत आते हैं कि आप बता सकते हैं कि आपने जो है वो कोचिंग वगैरह कहाँ से ली है, आपने स्टडीज़ कहाँ से की है और मेन जो है वो फोकस आपका किस सब्जेक्ट पर था?
जी, मैंने कोई भी कोचिंग नहीं ली है। सिर्फ मेरा जब इंटरव्यू की मुझे कॉल आई थी तो मैंने दो मॉक टेस्ट दिए थे एक इंस्टीट्यूट में। जो मैंने तैयारी की है वो मैंने सारी सेल्फ स्टडी की है, तो कोई ऐसा सच मुझे कोचिंग नहीं ली है। हाँ, लोगों की गाइडेंस ज़रूर रही कि कैसे पढ़ना है, किस तरह से पढ़ना है, किस अप्रोच से पढ़ना है, लोगों की गाइडेंस ज़रूर रही, हमारे सीनियर्स की गाइडेंस ज़रूर रही, बट किसी कोचिंग मैंने कोई नहीं ली।
ठीक। आपने कहा कि प्रेरणा वगैरह आपने ली है, गाइडेंस भी आपने बहुत सारे लोगों से ली हुई है, तो किस सब्जेक्ट पे आपका जो है वो मेन फोकस था
जी, मेरा जो ऑप्शनल सब्जेक्ट था, जो मेरा पॉलिटिकल साइंस था, उसी में मेरी रिसर्च भी है और वही मेरा ऑप्शनल सब्जेक्ट भी था जेकेएस में।
इस वक्त?
हम्म।
ठीक।
आ, क्या चूज़ किया है आपने? आप एक एडमिनिस्ट्रेटर बनना चाहते हैं या कोई पुलिस सर्विस को आप प्रेफर करेंगे?
जी, जो मेरी फर्स्ट प्रेफरेंस है वो एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज है, सेकंड मेरा जो ऑप्शन है वो है केपीएस के लिए।
ठीक।
हम्म।
इस वक्त आप देखोगे कि एस्पिरेंट्स की बात करें, आप तो क्वालिफाई कर चुके हैं, एस्पिरेंट्स की बात करें, जम्मू कश्मीर के माहौल को अगर एज अ होल हम देखने की कोशिश करेंगे तो माहौल ऐसा है कि फोकस करना अपने गोल की तरफ और एक परसिस्टेंट पाथ पे चलना जो है वो मैक्सिमम कैंडिडेट्स के लिए हालात के चलते जो है वो एक डिफ़िकल्ट सा हो चुका है। तो ऐसे में क्या आप जो है वो पैगाम देना चाहेंगे कि किस तरह से जो है वो मैनेज करें वो लोग जिनके पास रिसोर्सेज भी कम हैं और वो लोग जिनके पास इस वक्त जो है वो इस किस्म के गोल्स की तरफ जाना जो है वो एक डिफ़िकल्ट सा महसूस होता है, वो कैसे जो है वो अपने इस पाथ को जो है वो परसिस्टेंटली पकड़ सके और अपना गोल अचीव करें?
जी, मैं सबसे पहले आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो ये सिविल सर्विसेज है ये बहुत एक विशियस साइकिल है कि जो इंसान पहले इसके अंदर घुस जाता था उसमें से निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि आप वैसे तैयारी करना स्टार्ट कर देते हैं या आपको मन होता है कि ऐसी सर्विसेज हमें मिलेगी जहाँ पर सोसाइटल वैल्यू भी हो, रिस्पेक्ट भी हो। तो मैं उन बच्चों को जिनके पास रिसोर्सेज कम है, मैं उनको एक यही अपनी तरफ से मैं उनको यही बोलना चाहूँगा कि तीन चीज़ें एक सिविल सर्विसेज को क्रैक करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रिजर्वेंस, डेडिकेशन एंड डिटर्मिनेशन। इन तीन चीज़ों के अगर आप में है कि हमारे में डेडिकेशन, डिटर्मिनेशन है कि हम ये कर सकते हैं, कि क्योंकि ये ऐसा कि आप लास्ट स्टेज में आके भी बाहर हो सकते हैं, आप इंटरव्यू के आके भी बाहर हो सकते हैं। मतलब आपको डिटर्मिनेशन रखनी है कि इस बार नहीं तो अगली बार, अगली बार नहीं तो अगली बार, till the upper upper age limit हमें अपनी तैयारी करते रहना चाहिए। और वैसे भी अगर हम रिसोर्सेज की बात करें तो आजकल कितने ऐसे ग्रुप्स हैं, कितने ऐसे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के ग्रुप हैं जहाँ पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपको स्टडी मटेरियल मिल जाता है। जैसे टेलीग्राम्स में कुछ ऐसे ग्रुप्स हैं जो आपको हमें, इनफैक्ट मैंने भी बहुत से वहाँ से रिसोर्सेज यूज़ किए, वहाँ पर आपको पीडीएफ्स मिल जाती हैं। जम्मू में बैठे हुए ही हमें दिल्ली इंस्टीट्यूट्स की बड़ी ज़्यादा पीडीएफ्स मिल जाती है। तो मैं उनको बस ये बोलना चाहूँगा कि आपको डेडिकेशन, प्रिजर्वेंस और डिटर्मिनेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अगर आप सिविल सर्विसेज क्रैक कर सक करना चाहते हैं तो।
ठीक। इस वक्त आप देखोगे कि बैकग्राउंड अगर लोगों का हम चेक करें तो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं मैक्सिमम हमारे लोग। रिसोर्सेज का अवेलेबल, जैसे आपने कहा सोशल मीडिया का सहारा ले सकते हैं, गाइडेंस का सहारा ले सकते हैं। कुछ लोग ऐसी जगहों से होते हैं जो मतलब बिल्कुल ही डिटैच्ड होते हैं रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से, फैसिलिटेशंस भी वहाँ बिल्कुल ही कम होती है, यहाँ तक कि वो सिंपली जो है वो बेसिक मैनेज बेसिक जो एक अरेंजमेंट है वो भी नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे में आपको क्या लगता है कि पैसा होना या फिर स्टेटस का हाई होना या फिर रिसोर्सेज का होना, इस टाइप के एग्ज़ाम्स को क्रैक करने के लिए ये चीज़ें ज़रूरी होती है?
ये अगर मैं बिल्कुल बात करूँ तो ऐसा नहीं है। मैंने मेरे भी कुछ ऐसे दोस्त हैं जो ऑलरेडी सेलेक्टेड थे, बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड से थे। इनफैक्ट हम बहुत हम्बल बैकग्राउंड से तो हम मैं ये नहीं बोलूँगा कि जो हम्बल बैकग्राउंड से है तो वो ये सर्विसेज क्रैक नहीं कर सकता। और कि जो बहुत अच्छे अपर मिडिल क्लास लोग हैं या अपर क्लास लोग हैं तो वही ये चीज़ चीज़ क्रैक कर सकते हैं। इनफैक्ट हमें उन लोगों को ही देखना चाहिए जो बड़े हम्बल बैकग्राउंड से निकले हैं और कुछ ऐसे मुकाम पे पहुँचे हैं, हमें उनको देख के चलना चाहिए। तो ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ जो सिविल सर्विसेज बनी हैं, जो ये ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं कि जो सिर्फ अपर क्लास लोग क्रैक कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। ये आप कोई भी ऐसा तबका जो हमारी सोसाइटी का है, अगर उसके अंदर वो करने की निष्ठा है तो वो ये चीज़ क्रैक कर सकता है।
सोसाइटी में अगर एज अ होल या फिर पर्टिकुलरली अपनी अपनी सोसाइटी की बात करें तो कंजर्वेटिवनेस कुछ न कुछ हद तक जो है वो जम्मू कश्मीर के अंदर है। एक जेंडर बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन जो है वो आम देखी जाती है। पुरुषों के मुकाबले में जो है वो महिलाओं को कम अपॉर्चुनिटी मिलती है। जैसे आपने इस वक्त अपना ड्रीम अचीव किया, इसी तरह कई महिलाएँ ऐसी हैं जो या कई गर्ल्स ऐसी हैं जो सेम टाइप का जो एक एम्बिशन रखती है, मगर कंजर्वेटिवनेस और जो एक जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है वो उनको कहीं ना कहीं हर्डल बनता है और अपना जो एक पाथ है उसको मेंटेन करने में या उस पर चलने में जो है वो एक डिफ़िकल्टी सा क्रिएट करता है। ऐसे में आप क्या कहेंगे कि उस टाइप के पर्टिकुलरली जो गर्ल्स स्टूडेंट्स हैं उनको जो है वो अपने इस गोल की तरफ आने के लिए किन किन जो है वो डूज और डोंट्स का जो है वो सहारा लेना चाहिए?
अनडाउटेडली ये बात आपकी बिल्कुल सही है कि अगर एक मेल कैंडिडेट प्रिपेयर कर रहा है और एक फीमेल कैंडिडेट प्रिपेयर कर रही है किसी भी सर्विसेज के लिए, मैं सिर्फ सिविल सर्विसेज की बात नहीं करूँगा, किसी भी सर्विसेज के लिए, इधर इन हायर एजुकेशन और इन एनी अदर एग्ज़ाम, एक फ़ीमेल कैंडिडेट को ज़्यादा ही कष्ट उठाने पड़ते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें, जैसे हम लाइब्रेरी से हम बारह बजे भी घर आ सकते हैं, लेकिन एक फीमेल हम ड्यूटी और पैट्रियार्कल सोसाइटी के कारण हम एक लड़की को एक टाइम पे घर आना पड़ता है, एक सोशल सिक्योरिटी नहीं होती कि सिक्योरिटी इश्यूज भी रहते हैं। तो ये हमेशा से ये रहा कि एक फ़ीमेल कैंडिडेट को हमेशा से थोड़ा सा उनको कम एज मिलता है एक मेल कैंडिडेट से। लेकिन मैं यही कर दूँगा, अगर हमारे में अगर एक फ़ीमेल कैंडिडेट जाती है और हम देखते भी हैं कि काफ़ी लड़कियां सक्सेस भी पा रही, जैसे हम मैं बात करूं जो हमारे इस लिस्ट की जो टॉपर हैं वो एक फ़ीमेल कैंडिडेट ही हैं। मैं उनको भी कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूं आपके माध्यम से कि अगर जब उन्होंने सोचा कि वो भी उन्होंने ये चीज़ को अचीव ही किया।
आपके घर में इस वक्त खुशी का माहौल है, आपके जो फ़र्जंद है इन्होंने रिसेंटली एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस जो है वो क्रैक किया हुआ है, कैसी फीलिंग है और कैसा महसूस हो रहा है?
बहुत अच्छी फीलिंग है जी, मैं बड़ा खुश हूँ। भगवान ने बड़ी कृपा की है हम पे, तो सारी फैमिली खुश है जी बड़ी। तो इसको हमने बच्चों को यही शिक्षा दी है, अपनी तरफ से तो यही कोशिश की है हमने, तो भगवान ने बड़ी कृपा की है इस पर। तो इसकी बड़ी मेहनत है, ये हमने देखा हुआ है, काफ़ी मेहनत मारी है इसने, बस इतना ही कह सकता हूँ सर।
ठीक है, थैंक यू वेरी मच.
तो बहुत खुशी हो रही है कि मेरे बेटे ने मेरा सिर ऊंचा कर दिया है। इसने बहुत मेहनत भी की है। मेरा एक ही सोच थी कि मेरे बच्चे अच्छी तरह पढ़ लिख के अपने पाँव पे स्टैंड हो जाएं। बेटियां तो मेरी बड़ी जल्दी स्टैंड हो गई, लेकिन इसको थोड़ा सा टाइम लगा, लेकिन मेरे मालिक ने इस पर कृपा कर दी। अब मैं बहुत खुश हूँ।
इस वक्त आपके जो छोटे भाई हैं, इन्होंने एडमिनिस्ट्रेट जम्मू कश्मीर एडमिनिस्ट्रेशन का जो एग्ज़ामिनेशन है वो क्वालिफाई किया हुआ है। क्या पैगाम देना चाहती है आप हमारी सोसाइटी के, पर्टिकुलरली गर्ल्स को और वो लोग जो इसी तरह का जो है वो एक एस्पिरेशन, एक एम और एक एम्बिशन रखती है?
जी, हमारे मेरे भाई Abhilove Mahajan का इस बारी सिविल सर्विसेज क्रैक हुआ है, उसके लिए तो हम बहुत खुश हैं। अब हम अपनी खुशी का जाहिर नहीं कर सकते शब्दों में। और गर्ल्स एस्पिरेंट्स के लिए तो यही पैगाम देना चाहूँगी कि क्योंकि मैं भी एक फ़ीमेल रिप्रेजेंटेटिव ही हूँ and I am settled now, तो गर्ल्स और बॉयज़ में से एक तो सबसे पहली बात कि कोई डिस्क्रिमिनेशन है नहीं सोसाइटी ने। जो सोसाइटी जो डिस्क्रिमिनेशन है वो माइंडसेट का डिस्क्रिमिनेशन है, तो वो हमें गर्ल्स को खुद ही दूर करना है। रिसोर्सेज बहुत चीज़ अवेलेबल है, उसे अवेल करिए, अपना पूरा हार्ड वर्क दीजिए, डिटरमिन रहिए, अपने फोकस रखिए अपने गोल की तरफ, और आप कुछ भी अचीव कर सकती हैं। ऊपर वाले ने हमें पूरी क्षमता दी है कि हम किसी भी गोल को अपने अचीव कर सकते हैं।
Thank you. आपके जो बेस्ट फ्रेंड है इस वक्त उन्होंने जो है वो administrative exam Jammu Kashmir administrative examination qualify किया हुआ है। आप मेंटर भी थे और आप उनको जो है वो हमेशा साथ रहे। इस वक्त जो है वो कैसा फील कर रहे हैं आप और क्या मैसेज देना चाहते हैं आप?
देखिए, इनका स्ट्रगल जो है वो हमने देखा है। लोग तो सक्सेस देखते हैं हमेशा से, but no one knows the struggle behind that success. इन्होंने पिछले छः आठ सालों में जितना फेलियर देखा है, वो सब फेलियर देखने के बाद ही इन्होंने सक्सेस को हासिल किया। तो मुझे लगता है कि इस तरह की जो वैल्यूएबल जो मोराल्स इनके हैं, या जो चीज़ों से ये गुज़र के इन्होंने ये चीज़ हासिल किया, मुझे लगता है रैंक मायने नहीं रखता, लेकिन इनका जो एक्सपीरियंस विद फेलियर, जिसकी वजह से इन्होंने ये सक्सेस हासिल की है, मेरे ख्याल से ये जो हमारा समाज है उसमें भी एक अच्छा सा एक मैसेज कन्वे करेंगे और लोगों के वेलफेयर के लिए काफ़ी ज़्यादा ये फ्रूटफुल रहेंगे, इनकी जो सर्विसेज रहेंगी। And I am very happy for him.